हेलो एब्रीवन दस इस दिपिका विलकम बाक टो माई यूटूब चैनल आज हम डिसकस करने वाले हैं प्लियूरिस्टिक व्यू उफ स्टेट तो स्टेट के हमने कई सारी थियूरीज देखी और रीजन को लेकर फिर स्टेट के पॉइंट और व्यू को लेकर कई सारे कॉंसे देखते हैं इसमें से इंपॉर्टेंट हो जाता है अपका प्लियूरिस्टिक व्यू उफ स्टेट जैसे कि आप देख रहे हो कि कितने सारे क्वेश्टिक से पूछे गए हैं सो प्रीवेस से के क्वेश्टिन को इंक्ल्यूट करने का मेरा एम और ऑब्जेक्टिव यह है कि जिससे कि आपको यह पता चले कि इस टॉपिक से किस तरीके के क्वेश्टिन पूछे जाते हैं और आप उसी डिरेक्शन में अपने जो आप जो टॉपिक है उसको प्रिपेर करोगे तो पहले में एक ओवर्विव देदू कि आज के डिसकेशन में क्या क्या रहने वाला है प्लूरिस्टिक वीव अफ स्टेट में सबसे पहले मैं डिफाइन करूंगी कि मीनिंग क्या है सिंपल सा मीनिंग क्या है यह कॉंसेप्ट और प्लूरिलिजम क्या है इसके बाद से मैं डिसकुस करूंगी कि जो प्लूरिस्टिक वीव अफ स्टेट है यह क्या है दिन डिव broker model हो गया तो neutral state model हो गया तो pluralistic state के तीन important model हैं उन्हें discuss करेंगे और last में critically evaluate करेंगे कि pluralistic point of view of the state में जो किस तरीके के criticism किस तरीके के limitations को highlight किये गए हैं तो ये एक overview है तो मुझे लगता है कि आज के discussion के बाद जो pluralistic view of state है आपके पस enough content होगा आपके answer लिखने के लिए okay तो बस ध्यान से समझना story समझना और कोशिश ये करना कि अगर आप इससे notes short notes निकाल सको आज की discussion से तो right तो copy pill लेकर short notes भी बना सकते हो तो what is the concept of pluralism तो pluralism basically क्या होता है कि multiplicity right diversity ये just opposite है monopoly का monopoly में क्यों होते है single person single organization ये single group का domination होता है pluralism बात करता है monopoly के against में जहां बात की जाती है multiplicity की diversity की कि कई सारे individuals multiple individuals multiple groups multiple section of the people's का dominance है या sharing of the powers है getting it simple से meaning यही है तो in reference of political pluralism की जब बात की जाए तो यह किस sense में आता है कि जो power का distribution है न वो किसी एक single group या कुछ लोगों के हाथ में नहीं है जो power का distribution है वो society के बहुत सारे groups के बीच में distributed है और यह theory आप देखोगे कि against में रहेगी किसके जैसे marxist के काल माक्स ने क्या का था कि जो power है चाहे वो political power हो economic power हो यह किसके हाथ में रहती है जो haps class है जो bourgeois class है जो capitalist class है working class के पास तो कुछ भी नहीं है ऐसे ही जो elite theory के supporter से वो कहते है कि कुछ few मुठी बर लोग है few people in the society है जो power को enjoy करते हैं के comparative points अपने answer में जरूर लिखना काल माक्स का point mention करना elite theory को mention करना getting it तो pluralist theory इन सारे point of view को reject करते हुए कहती है कि नहीं जो power distributional society में वो जो various group है society के there are lots of group in the society उनके बीच में है right simple meaning हो गई है तो pluralism क्या हो गया जो society as state है यह balanced representation करती है interest of the various groups interest of the various organizations ऐसा नहीं है कि particular class का ही सिर्फ interest represent करता है state जैसे कि काल माक्स ने क्या का था कि जो state है यह क्या है this is the committee of bourgeois class okay तो इसकी against में pluralistic theory बात करती है अब जब pluralist बात करते हैं society में equality की तो actual equality से मतलब होता है equality of political opportunity right हम political concept में बात कर रहे है political reference में बात कर रहे हैं तो pluralist कहते हैं यह पर equality है political opportunities की political participation की जैसे कि काल मांक्स इसके just opposite बोलते हैं या elite theory के जो supporters है वो इसके just opposite में बोलते हैं कि कुछ few people in society में जिनको opportunities actual में मिलती है participate करने का किसमें political affair में अब pluralist theory कहते हैं कि भाई यह pluralism यह diversity क्यों है society में क्योंकि इसी तरीके से ही तो हम society में best तरीके से govern कर सकते हैं society में balance और जो stability है वो maintain कर सकते हैं अब यह various groups section जो हम बार-बार use कर रहे हैं वर्ड इसका क्या मतलब है तो simple इसकी meaning यह है यह जो organization एक तो state हो गया जो government होती है इसके बाद बहुत सरे unions होते हैं जैसे कि trade unions जैसे labor unions farmer unions professional associations होते हैं जैसे कि bank employees के हो गए या railways के employees के हो गए या medicals doctor या engineers यह जो professional course and lawyers का association होता है अपना तो professional associations होते हैं जो अपनी interest का promote करते हैं collectively रखते हैं देन इसके बाद से environmentalist हो गए civil right activist हो गए इसके बाद से business financial lobbies होती है या तो formal या informal coalition होता है like minded citizens का लोग ना अपने religion के groups बना लेते हैं देन अपनी community अपनी कास्ट का group बना लेते हैं particularly in India में तो जो pluralist कहते हैं कि state के अलावा यह सारे organization भी society में present है और जो sharing of power है जो political participation है इन सारे groups के बीच में चल रही है चीज़ें state केवल state का domination नहीं है केवल state के पास power नहीं है जैसा कि काल माक्स माक्सिस्ट सपोर्टर कहते हैं या या एलीट थियोरी के सपोर्टर कहते हैं तो hope you got the idea कि pluralism को हम political pluralism में किस तरीके से बात कर रहे हैं got it basic idea लग गया आपको तो फर्दर आपको चीजें समझने में थोड़ी आसानी रहेगी okay तो pluralism में diversity multiplicity अब देखो अब इसके बहुत सरे factors हैं कि क्यों ऐसी pluralist theory यह सब चीजें promote कर रहे हैं अभी हम factors में देखेंगे इसको जब development देखेंगे तो pluralism को जसने जसने support किया है आप देखोगे उसमें बहुत सारे नाम है scholars के नाम है जो मैंने यहां पर प्रवाइट किये हैं और आपको एक्जाम में वैलू एडेशन में सारे पॉइंट्स काम आएंगे तो try to note down these scholars कई बार जैसे मेरा personal experience भी रहा है कि जब हम theories लिखते हैं ना तो हम स्कॉलर्स के नाम नहीं मिलते कि हम यह नाम का अप इतनी भी standard book तो हम पढ़ते नहीं student life में तो प्रॉब्लम आती कि यह इस theory के जो exponents है उनके वह various scholars के नाम क्या है तो यहां पर मैंने कोशिश कि आपको यह provide करने की ताकि आप अपने answer में इन्हें लिख सको और value addition कर सको extra marks के लिए getting it तो यह सारे points को note down कर लो यह scholars के नाम okay फिर आप 4-5 वीडियो खोजो गे फिर उसमें से निकालो गे तो इस बेटर ना कि आपको एक ही जेगे सारी चीज़े मिल जाए okay तो यह जो scholars हैं जैसे कि फ्रेडरी के मैटलेंड हो गया जी हॉपसन हो गया लास्की हो गया आपके तौने हो गया तो यह सारे या कोले हो गए तो यह सारे जो scholars हैं यह क्या कहते हैं कि society में यह social context पर कहा है ना इंडिवीजवल की interest को integrate किया गया है जैसे कि काल मार्क्स ने एक point क्या किया था कि जो society है जो capitalist society है उसमें alienation होता है इंडिवीजवल का जो working class है क्योंकि वह political affair में participate नहीं कर रहे हैं वह factories में लेबर के रूप में बस काम कर रहे हैं और जो वह product बना रहे हैं वह भी उनका freedom या उनकी choice के according नहीं है वह out of compulsion उनको बनाना पड़ रहा है तो इस तरीके से यह जो thinkers हैं scholars हैं वह कहते हैं कि capitalist society में individuals को ऐसा नहीं है कि alienate कर दिया जाता है isolate किया जाता है उनकी जो need है जो जो उनके interest है उसको शामिल किया जाता है integrate किया जाता है getting it फिर pluralist further कहते हैं कि जो modern industrial society है जिसके negative aspect को कालमाक्स ने highlight किया था कि industrial society होने की वज़े से society में class division है दो classes है haps class haps not class इसी तरीके से elite theory भी class में power को लेकर classes कर division हो गया तो जो pluralist हैं यह कहते हैं कि industrial society के जो negative aspect है ना उनको resolve किया जा सकता है यह in negative aspect को abolish किया जा सकता है किसके किसके through the process of decentralization तो pluralist theory support करते हैं उस state को जिसकी power decentralized है decentralized कैसे है society में various groups हैं जो already हमने कुछ देखे नाम यहाँ पर और जो power है रेट वो उन groups के बीच में distributed है fragmented है decentralized है तो इस तरीके से हम power का decentralization करके क्या कर सकते हैं industrial society के जो negative aspect है उसको remove कर सकते हैं जबकि जैसे कालमाक्स आप देखोगे ना कालमाक्स ने क्या का था कि इंडे जो capitalist society इंडेस्ट्रियल सोसाइटी से ओवर्थू करना पड़ेगा क्रांती के त्रू रिवॉलूशन के त्रू क्यों क्योंकि भाई यह तो class में इन इक्वाल जो society में inequality establish कर रही है तो इसको ओवर्थू करो और communism establish करो तो कहीं न कहीं इस इंडेस्ट्रियल सोसाइटी या capitalist सोसाइटी या लिबरलिजम को सेफगार्ड करने के लिए प्लियूरलिस्ट थियोरी ने अपने justification दिये अपने आप में इंप्रूफ किया ओके फर्दर exponent आप देख सकते हो और अल्रेडी ऊपर हम लोगों ने नाम ये discuss कर लिये हैं तो ये कहीं से sticky notes पे लिख लो और इसको अपने थियोरी में जरूर मेंशन करना तो hope you got the idea अभी ये सब चीजे हैं तो अभी जब हम pluralism की बात करते हैं political science में तो कई सारे dimension pluralism में प्लूरिस्टा उरीजन में बात करते हैं कि स्टेत पॉइंट और वियू में PLU एकods इसके बात से हम बात करते हैं कि जो sovereignty है उसकी PLU एको प्लेवरिस्ट थयोरी बात करेंगे power के sense में हम pluralist theory के बात करेंगे आज जो मैं consider कर रही हूँ वो मैं क्या consider कर रही हूँ आपका pluralist theory of state power and democracy का हम कभी separate and sovereignty का एक separate video का भी बना लेंगे आज हम state का point of view देखेंगे तो pluralism clear हो गया ना कि pluralism आखिरकार है क्या अब pluralist view of state क्या है next question आता है तो pluralist view of state जो है वो different है किसके marxist perspective से या जो elite theory, lightest theory of state की उससे different है already मैंने marxist concept explain कर दिया अभी तक रहेच समझ में आ गया होगा आपको तो pluralist view कहता है कि जो state है ना ये किसी particular class का instrument नहीं है जैसा कालमाक्स कहते है कालमाक्स क्या कहते हैं कि जो state है ये instrument है किसके हाथ में जो हमारी haves class है उसके हाथ में जो capitalist class है लेकिन जो pluralist जो supporter है वो कहते हैं कि state क्या है का nature neutral है किसी particular class को support नहीं करता है क्योंकि जो pluralist हैं वो कहते हैं कि जो society में various kind के interest present है diversity of interest है जब groups में individuals में diversity है तो स्वभाविक सी बात है उनके interest में भी diversity होगी तो कहते हैं कि state neutral है particular class के interest को support नहीं करता और even कई बार तो state खुद vulnerable हो जाता है जब society में various groups अपने अपने interest के लिए pressure बनाते हैं कहीं न कहीं state को यह support कर रहे है then further pluralist theory कहती है कि जो modern state है न it is not dominated by one class जैसे कि capitalist या bourgeois class की जो हम बात कर रहे है right it is dominated by lots of associations and organizations getting it तो यह point एक important हो गया है जो important keywords है उसको मैंने already यहाँ पर highlight किया हुआ है आपको bold किया हुआ है आप देख सकते हो तो यह सारी चीजें आप लिखेंगे अपनी exam में और जब मैं notes बनाने को आपको बोलती हूँ न लेक्चर से तो यह keywords को ही note down करने की बात करती हूँ कि यह key points है इनको एक diary पे लिखते चलो आपके लिए notes भी बन जाएंगे तो यह हो गया not dominated by one class further pluralist view of state यह कहता है कि जो society है जो modern state है इसको इस तरीके से structure किया गया है कि society में जतने भी group है उनकी interest को united करे उनको synthesis करे reconcile करे ओके अब यह कैसे करेंगे क्योंकि modern state में बहुत हमें right to form association है न कि हमें group बनाने अपना association बनाने का right है जैसे कि आप देखते हो farmer associations है bank employees का associations है या lawyers का हो गया या doctors का हो गया तो modern state में जो democratic state है हमें association form करने का right है तो modern state का जो framework इस तरीके से है कि हम अपने association के through collectively अपने interest को government के सामने रख सकते हैं best example जो mention करोगे अभी recent में आपने देखा होगा जो farmer protest हुआ था farmers बिल को लेकर तो farmers का जो union था आपने देखा था कि कितना powerful था कितना strongly अपने point of view को रखा कि यह जो current bill government लेकर आई है यह farmers की interest में बिलकुल भी नहीं है तो किस तरीके से collectively अपने point of view को रखा जिससे कि government को decision लेना पड़ा और government ने उन फार्मर बिल्स को वापस ले लिया इसी तरीके से और भी चीजें आप देखोगे कि बहुत सारे और भी examples दे सकते हो रेलवे को privatization करने का जब news आती है तो आप देखते हो कि जो railway employees है वो उसके against में मतलब अपने collectively अपनी voice रखते हैं कि नहीं privatization नहीं होनी चाहिए bank का privatization का जब जब भी बात उठती है डिबेट होती है तो bank के जो employees है association है वो अपनी बात को collectively रखते हैं कि उसके against में कि नहीं होना चाहिए और और के examples दे सकते हैं recent में हाँ जैसे कि जो यह defense recruitment को लेकर था ना यह अगनिवीर अगनिवीर scheme जो थी आपकी शायद मैं अगर सही से recall कर पा रही हूं तो यही नाम है अगर let me know if I am incorrect here तो इसमें किया defense की recruitment लेकर जो scheme आई कि यह तीन साल यह चार साल का जो भी time period था तो फिर इसको जो student है जो particular examination competition के prepare कर रहे थे उन्होंने बहुत जादा इस विरोध किया कि नहीं होना चाहिए तो यह examples में मैं आपको इसलिए दे रही हूँ कि एक idea लगे कि किस तरीके से modern state में जो interest of the society हैं वो various group और association के तुरू रखे जाते हैं तो जो pluralist कहते हैं कि जो state में कोई particular class नहीं dominate कर रही है और नहीं state अपने तरीके से काम कर रहा है जो society में various groups and associations हैं वो direction दिखाते हैं इस state को getting it तो यह examples आप इनकी list बना लेना मैं हमेशा कहते हूँ कि हर एक topic के लिए आपके पास example की list होनी चाहिए और scholars की list होनी चाहिए यह दो चीज़ें आपकी exam आपके answer की value addition करते हैं और आपको extra marks मलते हैं current and relevant examples and the related या concerned scholars जो मैं अपने हर एक topic में आपको provide करने की कोशिश करती हूँ और आज की discussion में भी में वही कर रही हूँ और extra examples अगर आप आपको याद आ रहे हों तो आप मुझे comment में जरूर करना जिससे कि दूसरे student को भी पता चले even मेरा भी knowledge base increase होगा आपके example से कि हाँ ये भी example हो सकता है getting it then power is not concentrated in the hand of single group और ये fragmented है various group को इसका idea आप लग गया होगा तो ये सारे आपको pluralist view of state का समझ में आ गया कि क्या के features है क्या क्या points आपको include करना है ये pluralist view of state क्या है actually में और वो examples and scholars क्या है ये भी पता चल गया होगा then further कुछ और point discuss कर लेते हैं जो हम अपनी exam में mention कर सकते हैं कि जो pluralism है basically this was the protest against the monastic theory of sovereignty इसे हम detail में discuss करेंगे एक separate video में आज मैं आपको थोड़ा सा overview वस दूँगी कि sovereignty मतलब होता है supreme power supreme power for law making तो ये sovereignty किसके पास होती है state के पास होती है तो जो monastic theory के supporter हैं वो कहते हैं कि सिर्फ state के पास ये sovereignty है जबकि जो pluralist theory of sovereignty है उसके supporters कहते हैं कि जो ये sovereignty है ये particular state में नहीं है ये जो various groups हैं न associations हैं organizations है society के उनके बीच में distributed है getting it then further आप देखोगे कि pluralist कम ये मानना है simple से जो मैंने अभी explain किया कि जो sovereignty है सिर्फ state में नहीं रहती जो other institutions है society के उनको भी power कुछ न कुछ रहती है तो कुल मिलाकर ये है कि society में sharing of power है power जो है या चाहे वो decision making को लेकर हो चाहे वो law making power हो एक state में concentrated नहीं है society में जितने भी institutions है उनके बीच में distributed है तो आप इसे distribution of power कह सकते हो या decentralization of power कह सकते हो ओके तो ये हो गया आपका हाँ तो अब चाह तो जो ये बात कर रहे थे न कि जो capitalist class के एक और example लेते हैं नर्स हैं तो capitalist class का एक strong position मतलब strong position भी नहीं है कालमाक्स नहीं का था कि इनकी सिर्फ इनहीं की ही monopoly है workers के पास कुछ नहीं है तो pluralist कहते हैं कि capitalist class में ये possible है कि जो capitalist class है उसकी strong position हो बट ये बिलकुल भी नहीं है कि सिर्फ complete domination है capitalist class का क्यों complete domination नहीं है क्यों complete जो capitalist class है उसका ही सिर्फ उसके पास ही capable power क्यों नहीं है क्योंकि जो working class है उसके पास resources इस तरीके से हैं जो potential power है potential power कैसे है working class के पास working class जो उस proletariat है वो क्या कर सकते हैं अपना group और association form कर ले union जैसे की labor union trade union और उस trade union के थुरू अपनी जो voice है अपने जो interest है वो effectively रखें और इस तरीके से वो भी उस जो power sharing है उसका part बन जाएंगे getting it तो pluralist कहते हैं कि जो modern state है उनका setup और या framework बिलकुल भी इस तरीके से नहीं है कि कि किसी particular class या section या particular organization की dominance हो modern state का जो setup है वो इस तरीके से है कि वो different different जो interest है society को इनको reconciliation करती है इनको reconcile करती है getting it तो यह हो गए है आपका pluralist view of state अब इसके models बता दें तो there are three types of model पहला है कि witherween model यह कहता है कि जो state है वो खुद कुछ नहीं करता है state को direction या state को दिशा कौन दिखाता है जो हमारा public opinion है या जो pressure group के demand है example फिर से मैं यहाँ पे farmer protest वाला ही लोंगे जिससे कि आपके understanding बनी रहे तो according to witherween model यह है कि state खुद कुछ नहीं करता है जैसे public opinion आते हैं demands आती है state उस तरीके से काम करता है तो जैसे कि for example government को लगा कि farmer bills लाने चाहिए तो क्योंकि reform of agriculture की बात होती है discussion होता है बट जब government bill लेकर रही तो जो farmers का union था उन्होंने का नहीं यह बिल तो हमारे interest भी नहीं है government को इसे change करना होगा तो government ने उन्हें वापस लिए तो इस तरीके से witherween model कहता है कि state को यह public opinion यह जो demands होती है पब्लिक की वो direction दिखाते हैं और उस basis पर state काम करती है next जो model है वो है neutral state neutral state कहता है कि जो state है यह neutral behave करता है इसकी जो position है वो neutral है किसी particular group को support नहीं करता state आप अपने आप में neutral है getting it और state का काम क्या है कि जो various demands society में उठ रहे हैं उनके बीच में उनको reconcile किया जा सके उनके बीच में एक सामन्जस या balance बिठाया जा सके ताकि सभी के interest include हो उसमें चाहिए वो weaker group हो चाहिए वो strong group हो यह सारी चीज़ है getting it then next model is broker state model broker state model कहता है कि जो state वो एक broker के तरीके काम करता है society से various aspirations desires demands आती है और state उसको consider करता है उसमें उसमें उस जो conflicting demands रहती है उनके बीच में उसको synthesis करते हैं demands को interest को ताकि best out of that demands best लाया जा सके जो सबके interest में हो जो common good के interest पे हो जैसे for example national education policy लाई गई अब national education policy state को ने कोशिश किये के उसमें सभी groups के लिए उसमें जो interest है उसको शामिल किया जा सके getting it तो यह तीनों model आप ध्यान रखना इसको mention भी करना अब development कैसे हुआ pluralist theory का तो कुछ scholars हैं जिन से शुरुवात होती है जिनकी views से बैसिकली ओटो वी गैर के हैं इनकी writing से चीजें शुरू होती है यह एक जर्मन जियोरिस्ट थे इसके बाद से एक English jurist है F.W.Metland तो इन्होंने अपने एक बुक लिखी थी पॉलिटिकल थियोरीज ओफ मेडिल एज जिसमें कुछ-कुछ अपने point of view दिये थे तो प्रोफेसर आरेन गिलक्रिस्ट कहते हैं कि जो प्लियूरलिजम के बीज हैं ना वो इनके इन दोनों की राइटिंग्स में मिलते हैं और F.W.Metland ने से फर्दर डवलप किया है फिर फर्दर चलकर आप देखोगे किसका डवलप्मेंट कैसे हुआ फिर नेशन प्रोफे स्टेह्रिट कंशेप्ट में आथा है लगा सिफ में बात Sana में तो लोगे ने प्लूरिम होने बात कि वह ब्रूरिञ्स होना हुआ व जो सरौशाइटि के दूसरे ऑसोशेशnh ने USDA संगे में इस्ट्रिबूइटिब्ट होनी चाहीे ना कि सिफ ब С स्टेट के है okay factors हमें अब तक समझ लग गया होगा कि क्या कारण थे जिसकी वज़े से pluralist theory आई तो कुल मिलाकर जो state की power थी उसको कम करना था और धीरे धीरे जब modern society develop होती है तो जो various institutions है उनके बीच में interdependency develop होती है तो state भी उसमें शामिल है अब state अकेले कोई काम नहीं कर सकता है न स्टेट को चाहिए कि various institutions होने चाहिए जिनके help से काम करें जैसे कि अभी बहुत सारा state का काम NGOs करती है तो इस तरीके से pluralism धीरे धीरे develop हुआ criticism में देखा जाए critical evaluation में तो जो प्रटीक्स है plural theory के वो कहते हैं कि state कभी भी truthful broker नहीं हो सकता है क्यों क्योंकि state को अपनी power maintain करनी है और state को एक strong backup चाहिए तो स्वभाविक सी बात है state favor करेगा और किसको favor करेगा जो strong people है जैसे हम present में अभी government को criticize करते हैं अभी जैसे बहुत सरे criticism अभी प्रेजेंट में आपको मिल जाते हैं कि जो government है corporate sector को अभी प्रेजेंट जो ruling government है NDA government जो Prime Minister Modi led कर रहे हैं तो एक allegation लगाया जाता है opposition के दौरा कि यह corporate को favor करते हैं तो इस point of view से मैं यह explain करना चाहरे हूं कि जो critics हैं वो यह कहते हैं कि state कभी भी truthful broker नहीं हो सकता है state हमेशा dominance class को support करेगा कारण है क्योंकि dominance class से state को भी बहुत सारे mutual benefits है getting it तो बहुत सारी चीज़े हैं यह हो सकता है next है कि जो state है वो ही law बनाता है right कहा जाता है कि state is controlled by law state भाई अपना कुछ नहीं कर रहा है जो law है state हो नहीं क्या according चल रहा है बट critics कहते हैं कि यह law भी तो state ही बनाते है ना तो वो अपनी favor में law बनाएंगे getting it next और criticize किया जाता है कि अगर इस तरीके से अगर जो sovereignty है यह जो power है distributed है fragmented है among the various associations and groups in the society तो फिर state तो control ही नहीं कर पाएगी इन में तो फिर इस तरीके से तो society में problems खड़ी हो जाएंगी कभी-कभी अभी देखते होगे ऐसे issues आते हैं news पे कि जो charity institutions हैं group हैं या NGOs हैं वो foreign से funded होते हैं और वो कहीं न कहीं उसको अपने जो interest है उसको support करने के लिए काम करते हैं नहीं रह जाएगा तो कोई ऐसी भी mechanism होनी चाहिए तो यह कुछ criticism था pluralistic view of state का hope so आपको समझ में आया होगा guys एक बर में quick summarize करना चाहूंगी आज के discussion में हमने देखा कि pluralism की meaning क्या है प्लेन हमने देखा कि pluralistic view of state क्या है और pluralistic view of state support करता है कि state किसी particular class या group के लिए काम नहीं करता है फिर हमने देखा कि क्या-क्या factors थे और कैसे development हुआ pluralistic view of state का और हमने last में criticism discuss कि कि भाई जो critique से वो क्या allegation लगाते हैं या जो pluralistic view of state की shortcomings को कैसे highlight करते हैं मैंने आपको बहुत सरी scholars के नाम दिये कुछ examples भी दिये हैं मैंने तो कोशिश ये करिएगा कि इन्हें इन points को value edition के रूप में आप अपने answer में use करिएगा बागी मुझे comment करके बताईए कि आज का lecture आपको कैसा लगा and thanks for watching see you in the next video पसंद आया हो तो please like share and subscribe guys और आपको रवड़ के रवड़ेस